Hello everyone, good morning and welcome back to my channel Rupali Rath vlogs. और मैं हूं Rupali, आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज है वेडनेसडे, अभी सुबह का टाइम है। तो कैसे आप सब लोग, I hope आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे। तो सुबह सुबह आज मैं लगी हूँ काम पे। सुबह सुबह मैं यहाँ पे चाय बना रही हूँ। और जैसे कि मैंने पहले भी आप लोगों को बताया है, मुझे थोड़ा अदरक वाली चाय सुबह सुबह पसंद है, इसलिए मैं थोड़ा अदरक डाल के चाय बना रही हूँ। और आज का क्लाइमेट बहुत ही ठंडा है, इसलिए थोड़ा अदरक वाली चाय पीना अच्छा लगता है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, कमेंट करें बिलो और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सपोर्ट करिए, इसी तरह से सपोर्ट करेंगे तो मैं अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। तो देखिए, मैंने यहाँ पे चाय में चाय का पत्ती डाल दिया, अभी यहाँ पे दूध डाल रही हूँ। और तो आज सुबह सुबह चाय पीने को बहुत मन कर रहा था, इसे हम रोज़ पीते हैं, लेकिन आज इतना ठंडा क्लाइमेट है तो बहुत अच्छा लग रहा था थोड़ा मसालेदार चाय पिए। और आज मैं नाश्ते में भी कुछ खास बनाने वाली हूँ, आप वीडियो को पूरा देखिए तो पता चलेगा मैं क्या बनाने वाली हूँ और लंच में क्या बना रही हूँ। नाश्ते में आज मैं बना रही हूँ मूली की पराठे, इसलिए मैंने तीन मीडियम साइज़ मूली को ले लिया है और उसका जो छिलका होता है ना, वो मैं निकाल रही हूँ। उसके बाद उसको मैं कद्दूकस कर दूँगी। देखिए, मैं सारे मूली का तीन मैंने मीडियम साइज़ की मूली लिया है और उसके जो छिलके वो निकाल के रख रही हूँ साइड में। उसके बाद उसको हम कद्दूकस कर लेंगे। देखिए, यहाँ पे मैं कद्दूकस कर रही हूँ, ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ मूली को। तो अच्छे से मसाले डाल के हम इसका पराठे बनाएंगे और उसके साथ भी ऑमलेट बनाने की सोच रही हूँ मैं। देखिए, पहले मैं ग्रेटर से सारे मूलियों को ना कद्दूकस कर लेती हूँ, ग्रे, ग्रेट कर लेती हूँ। देखिए इस तरह से। उसके बाद मैंने गैस ऑन कर लिया है। अभी यहाँ पे मैंने एक फ्राई पैन बिठा दिया है। फ्राई पैन बिठा के हम मूली को थोड़ा फ्राई करेंगे। मूली में ना, और ये मैं बिना ऑयल का बना रही हूँ, आपको ऑयल डालना है तो आप डाल सकते हो, लेकिन ये फ्राई पैन है, बिना ऑयल का हो जाएगा। और ये मूली से पानी भी बहुत निकलता है, इसलिए मैं सारे मूलियों को ना सबसे पहले फ्राई कर दूंगी ऐसे ही बिना ऑयल का। देखिए, अभी मेरा जो फ्राई पैन है वो गर्म हो चुका है। मैंने सारे मूली जो ग्रेट करके रखा था उसको मैं फ्राई कर दूंगी, ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए और पराठा बनाने बनाने में आसान रहेगा। देखिए, यहाँ पे मैंने ले लिया है और इसको मैं फ्राई करूँगी। अभी मैंने मूली जो है वो थोड़ा थोड़ा पानी छोड़ना शुरू किया है। इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे और उसके बाद इसमें जो मसाले होते हैं वो भी डालेंगे। तो देखिए मूली थोड़ा जल्दी ही पक जाता है, इससे पानी निकलेगा। उसके बाद हम मसाला डाल के इसका जो स्टफिंग है मूली का वो रेडी कर देंगे। देखिए पानी तो अच्छे से निकल रहा है अभी। देखिए अभी लगभग मेरी मूली जो है वो पक चुके हैं। अभी इसमें मसाले सारे ऐड कर देंगे। देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे थोड़ा सा ना धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा वन टेबलस्पून धनिया पाउडर। धनिया पाउडर थोड़ा डाल देंगे। आप अपने हिसाब से मसाले डाल देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा जीरा पाउडर भी डाल रही हूँ, वन टेबलस्पून जीरा पाउडर। और उसके बाद यहाँ पे देखिए नमक है, नमक स्वाद अनुसार डाल रही हूँ मैं। आप अपने हिसाब से मसाला कुछ और भी गरम मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इतनी ही डाल के सिंपल तरीके से बना रही हूँ। देखिए मैंने डाल दिया है, अभी इसको थोड़ा मिला देंगे, इसको अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद हमारा जो मूली का स्टफिंग है वो बन के तैयार हो जाएगा। देखिए अच्छे से मैंने मिला दिया, मिला रही हूँ अभी। इसको अच्छे से मिलाएंगे, नहीं तो मसाले हर जगह पे नहीं लगेगा। अच्छे से हम मिलाएंगे और उसके बाद इसका जो स्टफिंग है मूली का वो बन के तैयार होगा। उसका हम पराठे बनाएंगे। थोड़ी देर इसको ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे और उसके बाद इसका पराठा बनाएंगे। तो अभी लंच के लिए देखिए मैं बना रही हूँ आज मसालेदार फ़िश करी। इसके लिए मैंने फ़िश जो है ना वो लिया है, उसको पहले मैं मैरिनेट करके रख दूँगी, उसके बाद मैं पराठा बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने फ़िश को अच्छे से धो के वॉश करके ले लिया है और उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। ये लगभग एक किलो फ़िश है। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालेंगे, नींबू भी डालेंगे। नींबू डालने से ना उसका जो स्मेल होता है वो निकल जाता है। और इसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा लाल मिर्च पाउडर। ये काश्मीरी चिली पाउडर है जिससे कलर बहुत अच्छा आता है और तीखा भी नहीं लगता है ज़्यादा। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ नमक। ये मैरिनेट करके मैं रख दूँगी, उसके बाद मैं breakfast बनाऊँगी। देखिए नमक मैं डाल रही हूँ। देखिए नमक स्वाद हिसाब से जितना क्वांटिटी है उसके हिसाब से आप नमक डालिएगा। और उसके बाद मैंने साइड में रखा है नींबू। नींबू को भी डाल देंगे। नींबू डालने से भी अच्छा टेस्ट रहता है। देखिए मैं यहाँ पे नींबू जो है वो डाल रही हूँ। नींबू को अच्छे से निचोड़ के हम डाल देंगे। देखिए नींबू को अच्छे से हम निचोड़ लेंगे और इसकी पानी डाल देंगे। उसके बाद इसको मैरिनेट करके हम रख लेंगे। तो फ़िश मैरिनेट हो जाएगा, उसके बाद हम लंच breakfast की तैयारी करेंगे। देखिए इसको मैं अच्छे से नींबू का रस जो है वो निकाल रही हूँ। उसके बाद हम इसको मिला लेंगे और फ़िश को मैरिनेट करने के लिए छोड़ देंगे। लगभग एक डेढ़ घंटा मैं छोड़ दूँगी, उसके बाद मैं फ्राई करूँगी फ़िश को। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल भी डाल रही हूँ, थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालिएगा, नहीं तो नहीं डालिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसे अच्छे से मिला के सारे हल्दी और चिली पाउडर जो है वो फ़िश में अच्छे से मिला के मैं इसको मैरिनेट करके रख दूँगी। मैंने मैरिनेट करके रख दिया है। अभी मैं यहाँ पे मूली की पराठे बनाऊँगी। हमारी स्टफिंग भी ठंडा हो चुका है। देखिए मैं इस तरह से स्टफिंग इसके अंदर डाल के पराठे बना के साइड में रख लिया है। देखिए इस तरह से स्टफिंग डाल के और उसको अच्छे से पेड़ा बना के और उसके बाद उसको बेल दिया है। देखिए साइड में भी मैंने मूली का पराठा रेडी करके रखा है। इसी तरह से मैं स्टफिंग अंदर डाल रही हूँ और इसके बाद मूली का पराठा जो है वो रेडी हो जाएगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई करिएगा और कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आप चाहते हो तो मुझे INSTAGRAM पे भी फॉलो कर सकते हो। मेरा INSTAGRAM का आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, Rupali Rath Vlogs नाम पे है INSTAGRAM का आईडी, वहाँ पे आप फॉलो करिए और आप मेरे सारे अपडेट जान सकते हो। इसी तरह से मैं दूसरी वाली पेड़े में भी डाल रही हूँ स्टफिंग। स्टफिंग डाल के मैंने रेडी कर दिया है। अब मैं आ गई हूँ ऑमलेट बनाने के लिए। पराठा मेरा बन चुका है। ऑमलेट बनाने के लिए मैं आ, मसाला वाला ऑमलेट बना रही हूँ, इसलिए मैंने अंडा ले लिया और साइड में मैंने कट करके रखा है प्याज, हरी मिर्च, ये सब काट के मैंने रखा रखा है। ये मैं बना रही हूँ मसालेदार जो ऑमलेट होते हैं सब डाल के जो बनाया जाता है वही मैं बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैं ना अंडे का जो होता है वो बना रही हूँ ऑमलेट, और यहाँ पे मैं प्याज, हरी मिर्च सब डाल के ही बनाऊँगी, बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरह से मुझे सिंपल वाला ऑमलेट पसंद नहीं है, थोड़ा सब कुछ डाल के बनाने से बहुत अच्छा अच्छा लगता है ऐसे वाला। तो मैं बना रही हूँ। और मूली के पराठे तो मेरे बन के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और साइड में मैंने रख दिया है हॉटकेस में। तो अभी चलिए ऑमलेट की तैयारी करते हैं और उसके बाद तो लंच बनाने की हम तैयारी करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने फ्राई पैन बिठा दिया है, वो थोड़ा गर्म हो जाएगा। उसके बाद देखिए प्याज है जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है, हरी मिर्च है और ये टमाटर है जिसको सबको मैंने बारी बारी काट लिया है और उसको हम मिलाएंगे अच्छी तरह से, मिला के हम ऑमलेट की तैयारी करेंगे। देखिए मैं अच्छे से मिला रही हूँ और उसके बाद इसको हम ऑमलेट की ऑमलेट बनाएंगे। तो अच्छा लगता है इसे ऑमलेट बनाने से। और मूली के पराठे के साथ ऑमलेट तो बहुत यम्मी लग रहा था और ठंड के मौसम में पराठे खाने का मज़ा ही कुछ अलग रहता है। और आप ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि परा तो पराठे तो ठंड की मौसम में ही खाने को अच्छा लगता है, इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा नमक भी डाल दूँगी अभी ऑमलेट में और थोड़ा सा कश्मीरी चिल्ली पाउडर वो निकाल रही हूँ डालने के लिए। उसके बाद मैं ऑमलेट की तैयारी कर दूँगी। और बहुत फेवरेट है मेरे हस्बैंड की मूली की पराठा और ऑमलेट। वही मुझे बोल रही थी मूली के पराठे बनाओ, तो मैं आज बना रही हूँ करके। मैं यहाँ पे जो होता है अंडे में प्याज, हरी मिर्च और टमाटर डाल के और थोड़ा सा नमक और कश्मीरी चिल्ली पाउडर वो सब डाल के मैं यहाँ पे ऑमलेट बना रही हूँ और बहुत ही टेस्टी लगता है। और यहाँ पे अच्छे से मैं मिला रही हूँ, देखिए तो बहुत यम्मी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप ना मेरी वीडियो देखते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो, प्लीज़ लाइक कर दीजिए। और वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आप लोगों की सपोर्ट रहेगा तो ही तो मैं आगे बढ़ पाऊँगी। तो बहुत सारे लोग आते हैं, वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, इसी तरह से सपोर्ट करिए। तो देखिए मेरा ऑमलेट तो बन के तैयार हो गया है। देखिए मसालेदार ऑमलेट मेरा बहुत ही यम्मी लग रहा था। और देखिए ऑमलेट हो गया है, यहाँ पे मूली के पराठे भी बन के तैयार। तो आज का यह है हमारा नाश्ता, मूली के पराठे के साथ ऑमलेट। देखिए हमारा नाश्ता, आप, आप लोग भी आइए हमारे साथ नाश्ता करिए। देखिए आप लोग भी आइए नाश्ता करिए हमारे साथ मूली के पराठे के साथ ऑमलेट। तो अभी मैं आ गई हूँ लंच बनाने के लिए। लंच बनाने के लिए मैंने फ़िश को तो मैरिनेट करके रख लिया था और उसको मैं क्या करूँगी ना अभी फ्राई करूँगी। तो अभी देखिए फ्रेंड्स मेरी फ़िश जो है फ्राई हो रहे हैं, इसको थोड़ा फ्राई करके रख लूँगी, उसके बाद हम बनाएंगे उसका ग्रेवी। देखिए मैं साइड में फ़िश को सारे फ्राई करके रख रही हूँ और इधर मेरे चावल भी बन रहे हैं। ऐसे तो हम रोटी खाते हैं लेकिन फ़िश करी के साथ तो चावल अच्छा लगता है, फ़िश करी के साथ तो रोटी नहीं खाया जा सकता, मुझे अच्छा नहीं लगता। यहाँ पे देखिए मैंने सारे जो फ़िश होते हैं फ्राई करके रख लिया है। अभी मसाले में मैंने प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट और उसमें धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, कश्मीरी चिल्ली पाउडर, थोड़ा टमाटर, हल्दी, नमक डाल के ग्रेवी में बना रही हूँ। और इसमें मैं आज हरा मटर भी यूज़ करूँगी, जो हमारे मटर होते हैं वो भी यूज़ करूँगी, वो फिश करी में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा मसाला पक रहा है, मेरे मसाला थोड़ी देर पक जाएगा, उसके बाद मैंने यहाँ पे मटर भी डाल दिया है। देखिए मेरे मसाले से ऑयल निकल रहा है, मतलब मसाले बिल्कुल बन के तैयार है। और उसके बाद हम इसमें फ़िश डाल देंगे और पानी दे, दे के थोड़ा ग्रेवी को बनाएंगे। जितना क्वांटिटी में पानी देना आप चाहते हो उसी क्वांटिटी का आप ग्रेवी बनाएगा। तो देखिए हमारा लंच में है राइस और फिश करी बिल्कुल तैयार। फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर कर दीजिए। और देखिए यहाँ पे फिश करी बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। देखिए मैंने ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखा है, कम ही रखा है और आपको जैसे ग्रेवी पसंद है उसी हिसाब से रखिएगा। तो शाम के सात बजे मेरा ब्लॉग आएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अच्छे से नए ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care and love you.